Hello friend, welcome to our channel CS Engineering Gyan. आज के C++ के tutorial में हम लोग देखेंगे basic syntax of C++। Syntax में हम लोग यहाँ पर एक program देख रहे हैं, छोटा सा एक program मैंने क्रिएट किया है, उसकी डिफरेंट कंडीशन में बताऊंगा। फिर हम इसे प्रॉपर सिस्टम पे भी देखेंगे कि सिस्टम पे आपका कैसे ये syntax हम लोग क्रिएट करेंगे। तो syntax के लिए सबसे पहले आपका होता है हैश, सबसे पहले आपको हेडर फाइल डिफाइन करनी होती है, जैसे आपकी सी में होती थी two header file stdio dot H and conio dot H. यहाँ पर आपकी हेडर फाइल होती है hash include input output stream dot H. Input output stream class होती है, ये प्री डिफाइंड क्लासेस होती हैं जिनकी सारी क्लासेस आपकी इस हेडर फाइल के अंदर स्टोर होती हैं। तो सबसे पहले आपको ये मैंडेटरी है, आपको ये डिफाइन करना मैंडेटरी है। अगर ये डिफाइन नहीं करेंगे तो ये आपका एरर दे देगा program. सो पहली हेडर फाइल हमारी होती है input output stream dot H. इसके अंदर सी इन सी आउट सारी ये क्लासेस होती हैं जो डिफाइन करता है आपका इनपुट आपने कैसे लेना है, आउटपुट आपने कैसे क्रिएट करना है, वो सारा आपका इनपुट आउटपुट स्ट्रीम के अंदर रहेगा। दूसरा आपका होता है include conio dot H. Conio dot H console input output के लिए होता है। कंसोल आपने कहीं पर क्लियर स्क्रीन लगाना है या आपने आ, आ, इसे टर्मिनेट करना है तो वो उसके लिए आप कोनियो करते हैं। ये ऑप्शनल होता है, इसे आप नहीं भी लगाएंगे तो भी आपका program रन करेगा, but input output stream dot H ये हेडर फाइल आपकी मैंडेटरी है, आपको राइट अप करनी जरूरी है। इसके बाद आता है आपका नेम स्पेस। आपको कुछ नेम स्पेस इसमें डिफाइन करना है तो उसके लिए आप using name space H D यहाँ पर लिखेंगे। तो ये नेम स्पेस आपका डिफाइन करता है कि आपने किस नेम से आप क्रिएट कर रहे हैं program को। देन उसके बाद आता है आपका मेन फंक्शन। मेन फंक्शन में सबसे पहले आता है आपका रिटर्न टाइप। ये रिटर्न टाइप आपका डिफाइन करता है कि आपने रिटर्न क्या कराना है। इसे आप इंटीजर भी कर सकते हैं, आपका यहाँ पर इंटीजर भी हो सकता है, फ्लोट भी हो सकता है, डबल भी हो सकता है और वॉइड भी हो सकता है। अगर आपने इंटीजर लिखा है तो आप रिटर्न जीरो करेंगे, यहाँ पर फ्लोट लिखा है तो रिटर्न फ्लोट होगा, तो उसके अकॉर्डिंग आपका ये रिटर्न करेगा, जो हमारा मेन मेथड होता है, जो आपका सी में होता था वही सेम आपका C++ में भी है। नेक्स्ट आपका ओपनिंग ब्रेसेस, ये कर्ली ब्रेसेस स्टार्ट होगा तो इसे बोलते हैं ओपनिंग ब्रेसेस। ओपन होगी आपकी वैल्यू, मीन्स मेन का जो कंटेंट है वो ओपन स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पर। इसके अलावा slash and star, star slash आप करेंगे तो ये मल्टी लाइन कमेंट होता है आपका C++ में। मल्टी लाइन कमेंट भी आप यहाँ पर पास कर सकते हैं। आउटपुट आपको प्रिंट करना है, प्रिंट कुछ भी स्टेटमेंट करना है तो उसके लिए सी आउट आपके पास फंक्शन है, सी आउट ये ऑपरेटर आपको यूज करने हैं। इसके बाद आप आउटपुट स्टेटमेंट यहाँ पर राइट अप कर देंगे, जो भी आपको लिखना है। मैंने डबल कोट में लिखा है, ये स्ट्रिंग है हमारी। इसके बाद अगर आपको सिंगल लाइन कमेंट लिखना है तो डबल स्लैश आप लिखेंगे और सिंगल लाइन कमेंट को यहाँ पर राइट अप कर देंगे। देन लास्ट में आपका आता है रिटर्न टाइप, ये भी आपका मैंडेटरी होता है। जो आपने यहाँ पर अगर रिटर्न टाइप में इंटीजर, फ्लोट, डबल, करेक्टर दिया है तो आपको रिटर्न कराना पड़ेगा। अगर आपने वॉइड दिया है तो आपको कुछ भी रिटर्न यहाँ पर नहीं कराना होता है, तो रिटर्न लिखने की जरूरत नहीं है। बट अगर आपने इंटीजर दिया हुआ है तो रिटर्न आप जीरो करेंगे, यहाँ पर इंटीजर वैल्यू रिटर्न करेंगे। So main function return statement आपका ये कहलाता है। एंड इसके बाद लास्ट में आपका आता है क्लोजिंग ब्रैकेट, आपको क्लोज करना है ब्रैकेट को। सो, अब हम लोग इसको प्रॉपर एक एग्जांपल के थ्रू देखते हैं। सिंपल एग्जांपल मैं बता रहा हूं। सबसे देख देखिए, सबसे पहले आप लिखेंगे include input output stream dot H, पहली हेडर फाइल आपकी ये हो जाएगी। देन सेकेंड हेडर फाइल अगर आपको नहीं लिखना है तो वो मत लिखिए, सिंपल। तो सबसे पहली हेडर फाइल आप include input out stream dot H आपने लिख देना है, क्योंकि आप सी इन सी आउट अगर यूज करेंगे तो वहां पर यूज करेंगे। अभी हम ये छोटा सा program बना रहे हैं, ये सिंपल हेलो वर्ल्ड का हम program बनाएंगे। आप जब आगे हम लोग इसके बड़े बड़े program भी देखेंगे, फंक्शन कॉलिंग कैसे होगा आपका, ये सारा प्रोसेस आपका चलेगा। ये तो अभी बेसिक हमारा स्टार्ट हो रहा है। इसके बाद आप देखिए, अब आपको यहाँ पर कोनियो डॉट एच लिखने की भी जरूरत नहीं है, आपको यूजिंग नेम स्पेस लिखने की भी जरूरत नहीं है। डायरेक्ट आप रिटर्न स्टेटमेंट यहाँ पर लिखते हैं। तो मैं वॉइड स्टेटमेंट लेता हूँ, वॉइड मेन आप कर दीजिए, वॉइड मेन जैसे आप सी में करते थे वैसे ही आप यहाँ पर कर दीजिए void main. Then curly braces start होगा। इसमें आउटपुट के लिए आपको लिखना पड़ता है सी आउट, सी आउट आप करेंगे एंड इसके बाद यहाँ पर आप स्टेटमेंट लिख दीजिए हेलो वर्ल्ड, हेलो वर्ल्ड आप लिख देंगे यहाँ पर। इसके बाद सेमीकोलन आपका आ जाएगा। देन आप इसे क्लोज कर दीजिए, क्लोज कर दीजिए। ये सिंपल एक कोड आपका क्रिएट हो चुका है। तो इसका जो आउटपुट आपका जनरेट होगा लास्ट में वो आपका आ जाएगा हेलो वर्ल्ड। रन आपको इसको भी turbo C plus plus में आप कर सकते हैं, turbo C plus plus आपका रहेगा। इसके अलावा बहुत सारे इसकी आईडी हैं, उन आईडी पे भी आप इसे रन कर सकते हैं। अब प्रॉपर हम लोग इसको एक program देखेंगे सिस्टम पे, turbo C plus plus पे। Thank you friend.